हेलो गाईज, असलाम अलेक्टूम, होप यौल आ डूइं ग्रेट, आज हम अपने किचन में चिकन लैक पीस बना रहे हैं, तो इसकी रेसिपी में आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, यह मैंने 8 लैक पीस ले लिए हैं, अब हम चलेंगे मसाले की तरफ, सबसे पहले इसमें थोड़ा सा डालेंगे बेसन, थोड़ा सा चाट मसाला, और थोड़ा सा तुक्या का मसाला और नमक, यह सब चीजें हम इसके अंदर डालके लैक पीस को रेडी करेंगे, पीस सब मसाले हमने बाउल के अंदर डाल दी हैं, अब इसके अंदर डालेंगे, हम सोय सॉस, 3 टेबल स्पूल हम सोय सॉस जालेंगे, हमने इसके अंदर पानी वगएरा कोछ आड़ नहीं करना, इसी से हम इसके बैटर रेडी करेंगे, अब अच्छी तरीकी से इसको मिक्स कर लेंगे, थोड़ा सा गाड़ा गाड़ा से इसका पेस्ट पहुंच है, अगर इतना गाड़ा नहीं रखेंगे, कि वो चिकन में मिक्सी ना हो पाया, और इसके अंदर जलंस अगरा बन जाते हैं, वो सब भी खतम कर देंगे, अच्छी तरीके से मिक्स हो गया, इसके अंदर कोई लंप्स नहीं है, विल्कुल कोई गाड़ा गाड़ा नहीं है, हमने इसके सास में इसको रीड़ी कर रहा है, अब हम इसके अंदर अपी सारी चिकन डाल देंगे, और चिकन को अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे, चिकन में हमने थोड़े से बारिक बारिक से कट लगा दिये थे, उसकी वीडियो मैं बनाना भूल गई, वगर आप लोग उसमें लाजमी लगा लीजिए का ताकि अंदर तस चिकन के टेस्ट आजाए, और ये इसका बैटर लगा के हम आदे घंटे के लिए इसको रख देंगे, चिकन को, आदे घंटे के बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ, सो गाइस, आदा घंटा हो गया है, मैंने टोते पे, तो हमने एक जगा ऑईल गरम होने रख दिया था, तो ऑईल हमारा गरम हो चुका है, ऑईल हमने ये 4 कप ऑईल लिया है, हम डीप फ्राइए नहीं करेंगे, हम अगर इसको अच्छे से फ्राइए करेंगे, कि ऑईल अच्छी तरीके से चिकन पर हो जाए, तो सबसे पहले हम चिकन डालने स्टार्ट कर देंगे, चिकन इस पर डालने के बाद कब से कम 5-7-10 मिनट तक के लिए चिकन पकाएंगे, हमारी चिकन तो अब मैंने इसके बाद बिल्कुम जडी चिकन अच्छी तो अब दो, आपको दिखाई है 10 अब देखें हमारे जिए हैं करनी मोग त्रीक राεται किम ला ओखाना ऑक फि मेरी टार ह हमते हैं आपको मेरी वीर अच्ही लगी हो तो अब प्लेस में चैनल को मैश्मा हफाना तो प्लेस में चारे